दोस्तों, वो कहते हैं ना कि सांप को दूध पिलाओगे तो बड़ा होकर वो सांप तुम्हें डसने से परहेज नहीं करेगा। ये कहावत बिल्कुल फिट बैठ रही है आजकल Pakistan पर। Pakistan ने जिन आतंकवादियों को पाला पनोसा, इतना बड़ा किया, आज वही आतंकवादी Pakistan को खत्म करने पर तो लाए हैं और Pakistan की सेना पर लगातार हमले किए जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इन हमलों की, इन आतंकवादी हमलों की पाकिस्तानी सेना पर असली वजह क्या है? इनके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी और ये वीडियो अंत तक देखने पर धीरे-धीरे आपको समझ आ जाएगा कि इस Pakistan की सेना पर जो हमले किए जा रहे हैं आतंकवादियों के द्वारा, उसकी असली वजह क्या है। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दरअसल दोस्तों, पिछले दो दिन के अंदर Pakistan की सेना को गहरे घाव दिए गए हैं। Pakistan की सेना पर दो बार हमले किए गए हैं। एक बम ब्लास्ट में Pakistan के चौदह सैनिकों को उड़ा दिया गया, तो दूसरी बार में आतंकवादी Pakistan की वायुसेना के एयरवेज में ही घुस गए और चालीस एयरक्राफ्ट्स को डिस्ट्रॉय कर दिया। दरअसल दोस्तों, यहां पर मियांवाली के एयरवेज पर पाकिस्तानी, Pakistan में जो आतंकवादी पनप रहे थे, वही आतंकवादी जो बाउंड्री थी उस पर सीढ़ी लगाकर घुस जाते हैं। Pakistan की सेना की नाकामी देखिए, सुरक्षा के इंतजामात देखिए कि किस तरह सीढ़ी लगाकर आतंकवादी एयरवेज में घुस जाते हैं और उसके बाद तबाही का मंजर शुरू होता है। लगातार घंटों तक ब्लास्ट किए जाते हैं और चालीस विमानों को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है, जिसमें आतंकवादियों के भी मरने की खबरें आती हैं। और Pakistan की जो सेना है वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली कहावत आपने सुनी होगी, उसी खंबा नोचे वाली कहावत को व्यक्त करते हुए सफाई देते हैं कि हमने तो उस पर काबू पा लिया है। लेकिन पाकिस्तानी सेना के इस बयान के बाद भी कई बार ब्लास्ट की आवाजें आती हैं और आगजनी आम जनता को भी दिखाई देती है। दरअसल दोस्तों, यहां पर Pakistan के जो Pakistan की ही करनी है जो Pakistan को अब दुख दे रही है। पहले Pakistan ने ही इस आतंकवाद को बढ़ावा दिया, आतंकवाद को अपने घर में पनाह दी, पाला पनोसा, और अब वही आतंकवाद इनको नष्ट करने पर तो लाया है। और दोस्तों, इसके अलावा इस इन ब्लास्ट की, इन आतंकवादी हमलों की जो जिम्मेदारी ली है वो तहरीक जिहाद Pakistan, जो कि Pakistan में ही मौजूद एक आतंकवादी संगठन है, उसने ली है। दरअसल दोस्तों देखिए, इसके पीछे की कहानी सुनिए। अगर यहाँ पर तहरीक जिहाद इस इन ब्लास्ट की, इन आतंकवादी हमलों की जिम्मेदारी नहीं लेता तो ये पाकिस्तानी सीधे सीधे यही कहते कि नरेंद्र Modi सरकार ने हम पर हमला करवा दिया, हम पर हमला Bharat के द्वारा करवाया गया है, Bharat हमें नष्ट करना चाहता है, इस तरह की बातें आने लग जाती। दरअसल दोस्तों, यहाँ पर अब असली वजह सुनिए कि ये जो ब्लास्ट हो रहे हैं इनकी अब असली वजह क्या है। असली वजह है अफगान ब्रदर्स।
हमास ने जब आतंकवादी हमला इजराइल पर किया और इजराइल ने जवाबी कार्यवाही में जब गाजा पर कहर बरसाया, तो उसके बाद Bharat से लेकर सभी जो इस्लामिक कट्टरपंथी को मानने वाले लोग हैं, Bharat में भी कुछ ऐसे लोग हैं और इसके अलावा जो सारे इस्लामिक देश हैं सब एक हो गए। लेकिन यहाँ पर जब उन रिफ्यूजीज को पनाह देने की बात आई तो सबने अपने अपने दरवाजे बंद कर लिए और वही चीज हुई है Pakistan में। अफगानिस्तान से आए रिफ्यूजीज जो जब यहाँ पर आए, शरणार्थी आए, उसके बाद यहाँ पर रहे और हाल फिलहाल में पाकिस्तानी सरकार ने यहाँ पर एक ऐलान कर दिया कि भैया 30 अक्टूबर तक खाली कर दो Pakistan को, नहीं तो तुम सबको जेल में ठूस दिया जाएगा। जिसके बाद अफगानिस्तान ने भी यहाँ पर जो यहाँ पर रिफ्यूजीज हैं, अब यहाँ पर जो इस्लामिक देश हैं, इसके अलावा तालिबान भी है, उन सभी ने यहाँ पर ये Pakistan से नाराजगी जताई कि भैया तुम मुसलमानों को ही अपने देश से बाहर निकाल रहे हो, इस्लामिक देश होकर मुसलमानों को ही पनाह नहीं दे रहे हो। लेकिन Pakistan की सरकार ने किसी की नहीं सुनी, सेना ने किसी की नहीं सुनी। उसके बाद 3 लाख लोगों के घरों पर, आशियानों पर बुलडोजर चला दी गए। जिसके बाद यहाँ पर ये सभी आतंकवादी संगठन जो इस्लाम को समर्थन देते हैं, अफगानिस्तान के इन रिफ्यूजीज के लिए खड़े हो रहे हैं। कहीं ना कहीं यही कारण है जिसकी वजह से अब Pakistan की सेना को सबक सिखाने के लिए ही Pakistan की सेना पर हमले किए जा रहे हैं। खैर दोस्तों, लेकिन एक बात समझ नहीं आती, जिस तरह से Bharat में भी इस तरह के जो ये कट्टरपंथी को मान, इस्लामिक कट्टरपंथी को मानने वाले लोग हैं, उन्होंने भी नारे लगाए। इसके अलावा इस्लामिक देशों में भी लगातार इस तरह के प्रदर्शन किए कि तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुझे तो बोलना भी नहीं आता दोस्तों। तो ये सारी बातें की तेरा मेरा रिश्ता क्या, तो यहाँ पर अब समझ नहीं आता कि जब फिलिस्तीन के जो रिफ्यूजीज हैं उनकी चिंता इन सबको हो रही है, तो अब अफगानिस्तान के रिफ्यूजीज की भी चिंता करें। Pakistan में भी ऐसी कई रैलियां निकाली गई और फिलिस्तीन का समर्थन किया गया, गाजा का लो, लोगों का लोगों के लिए चिंता जताई गई। तो क्या अब अफगानिस्तान के लोग लोग नहीं है? क्या Pakistan उन्हें शरण नहीं दे सकता है? तो यहाँ पर ये सारे जो इनके ढोंग ढकोसले होते हैं कि तेरा मेरा रिश्ता क्या, हम भाई भाई हैं, एक कौम के हैं, मियाँ भाई हैं, इस तरह की कई चीजें सामने आई, कई लोगों ने बयान दिए। अब उन लोगों के बयानों पर भी धिक्कार है जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, इन रिफ्यूजीज को शरण नहीं दे रहे हैं और उसके बाद इन्हें देश निकाला दे रहे हैं। तो दोस्तों कहीं ना कहीं यही वजह से है जो अफगानिस्तान से लोग आए हैं उनको भगाया जा रहा है Pakistan से। कहीं ना कहीं यही वजह है जिसमें ये जो ब्लास्ट Pakistan की सेना पर किए जा रहे हैं और सेना को चोट पहुंचाई जा रही है, वो इसी वजह से पहुंचाई जा रही है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Think Tank.